बेगम हजरत महल को बारे मा धेरेलाई जानकारी नहुन सक्ष। उनी भारत को पहीलो स्वतंत्रता संग्राम की एक महान सेनानी हुन रजण्डै एक से साथी बर्स पहीले उनलाई नेपाल ले सरण दिये को थियो। भारत को उत्तर प्रदस इस्तित अवद राजे की महरानी हजरत ले सन अठार से संताव नमा ब्रिटिस ले कपजा जमाय को भारत मा इस्ट इंडिया कमपणी बिरुद्ध को युद्ध मा नेत्रित तो गरे की थीन। अवद का सासक नवाव वजित अली सहालाई कोलकत्त मा निर्वासित गरिये पसी नाबालिक छोरालाई राजगद्धी मा बसायर उनले ब्रिटिस सासक बिरुद्ध युद्ध छेडी की थीन। सन 18 से अंठाउनमा युद्ध हारे पसी दर्वार छाडना बाद्धे भय की हजरतले गाउं गाउं मा गयरा ब्रिटिस सासक बिरुद्ध मोर्चा बंदी गरे की थीन। संबभ भय सम्मा ब्रिटिस सासक बिरुद्ध लडे की उनी अंतमा जियान जोगाउने के लागी नेपालमा सरण नी न बाद्धे भय की थीन। ततकालीन राणा प्रधान मंत्री जंग बहादूरले बिटिस संगा राम्र सम्मन्द हुन्दा हुन्दै पनी एक खिताईसी छिमेकी को नाताले उनलाई नेपाल मा सरण दिये का थिये। भारत को बिटिस सासकले उनलाई सुपुर्धुगी गर्ना अग्रह गर्धा जंग बहादूरले सरणा गतलाई फिर्तागर्णू हिंदू परंपरा अनुसर पाप हुनी भायकोले फिर्तागर्ना नमिली जौफ देका थिये। हाजरतलाई नेपाल सरकारको निगरानी मा राखीनी र बिटिस बिरुद्ध सडेंत्र गरेको खंडामा जंगवादर स्वेम उतरदाई हुनी सर्थमा बिटिसले कुने आपत्ती न गरेको बताईं चा। बेगम हजरतले जीवन को उतरारध काटमांडों में बितायकी थिन। प्रदिप केसी को साथमा सरस्ष्योती कर्माचार्य काटमांडों।